हालो फ्रेंट वेलकुम टू माई चैनल देखते हैं डॉल इंडे के साथ में गोर्ड का इसे परफॉर्म कर रहा है सिल्वार मिनी माइक्रों के बिसे में अलड़ी हमने डिसक्स कर रखा है आप चेक आउट कर सकते हैं प्रोगिलिटी क्या बनने वाली है क्या हमें चांसे रहे है लिए उससे पहले फार डिस्क्लेमर बाइंग से लिए कोई एकमडिशन नहीं हम लर्निंग परपाज के लिए अबरेटिंग यहां पर लुक आउट करेंगी किस तरह से पॉस्बिल्टी है और कैसे मार्केट करने की कोसिस करेगा अपने लिए जो हम डिसक्सन कर रहे थे स सारी कंडिशन रेगुलर पीशे बाच कर रहे थे अगर उसको आप देखते हो डॉलर इंडेक्स के लिए यह जोन हमने आज इस सपोर्ट वर्क किया था जो हंडेट पॉइंट टू का रिंज जिसनी आल्मूस काफी टाइम बिताया इसने मोर्दन सेक्स वीक यहां पर कट का रेट पॉइंट अल्री डिस्कस था इंटरस रेट की 50 पॉइंट से कट होगा सेकेंड सिंग यहां पर जो भी एकनॉमिक अक्टिविटीज और मेडिलिस टेंसन यह सब जो बढ़ती जा रही है इसके कारण से थोड़ा सा इंपक्ट इस पर पॉजिटिव साइड में देखने को मिल रहा है क्योंकि एस कंपेर टू अधर करेंसी डार में थोड़ी अच्छी ग्रोथ देखने मुले इस वहाँ से डार इंडेक्स में आपको यहां पर ब्रेक आउट लेबल देखने को मिला यह ब्रेक आउट लेबल काफी वेटर बेटर बेट से पूरे बीख और हंडेट पॉइंट थी के ऊपर निकलने पर वन जीरो थ्री के एक फूटीन के आसपास इसके लिए नेक्स रेस्टन मनेगा और उसके बाद में यह जून का फार्मिशन में इस्टक करने की कोशिस करेगा अब इसके साथ में जो गूल्ड की रेंज को कर हम देखने कोशि इसपेसिली फार डालर इंडेक्स यहां थोड़ी गिरावट देखने हो लिए बाट इस्टिल अभी इसके पास पोटेंशियल है कि यह हायर साथ के लिए जाने के लिए रेडी हो सकता है अब इसने जो हाइस पॉइंट रहा है यह रेस्टेंस जून एज़ इसके लिए 267 का के लिए अच्छा सपोर्ट करेंगा जो इसके लिए 2640 का लेवल है तो इसी बीच में फानली इसके ट्रेवल होने के ज़्यादा चांसे ज़्यादा आसार बनते हो देखने को मिल रहे हैं पॉजिटिव नेस यहां पे अगर करते हैं तो प्रिविए बीक के आसपास ही किया है अब यहां इसके पास जो जोन का फार्मिशन किया अगर यह डाउन साइड निकलता है जो ग्लोबल कंडिशन और अधर कंडिशन का फेवर में रहती तो इसब्शार चार्ज यहां पर चांटीश यह सारी लेवल से लेखने को मिल सकते हाइड साइड में निकलने में इसको 2700 का बहुत स्टॉंग रेजिस्टन से उसके ऊपर क्रोजिंग मोस्ट इंपोर्टेंट होगी और उसके बाद ही आपको यहां पर डिसाइड करना पड़ेया मार्केट क्या करने वाला है यहां पर आल्टाइम हाई कि आसपास अल्रडी यह ट्रवल कर रहा है बंडिप अगर इसके साथ में अगर आप इंडियन गोलड को देखते हैं तो इंडियन गोलड आल्लेडी 76000 के पास अपरोच कर रहा है आप इस लेवल को देखते है तो इसस प्रीबिbas में अगर हम देखेंगे तो इस लेवल को मार्केट ने 2019 से लेके अभी तक अपरोच नहीं किया ह कंडिशन वाइज अगर आप देखते हैं जो हम टाप लेबल में अभी फिलाल के लिए वाच कर रहा है 24 में जो इसने हाइस पॉइंट का मुमेंटम किया है उसके साथ में कंडिशन वाइज मार्केट के लिए कापी अच्छे लिवल्स निकल के आते हुए देखने को मिल रहे हैं अब इस 76 आल लेड़ी एक आल टाइम हाई के पास अप्रोच करने के कुशिस कर रहा है साथ में जो इसके लिए ट्रेंड लाइन थी उसको भी इसने रिस्पेक करते हुए हाइर साइड में मुमेंटम निकाला है अब यहाँ पर हम ट्रेंड को डिसाइड करना है को सब्सक्राइब कोई ट्रेंड बनता हुआ नहीं देखने को मिल दा है बट जो कंडिशन है यहाँ पर कंडिशन को अगर आप वाज करते हो तो यह जो यहाँ पर इसके लिए जोन का फॉर्मिशन का रखा है यह अच्छा इसके लिए एजर रिजिस्टेंस का काम करने वाला है जो कांटिनुस के 76 के पास अप्रोच कर रहा है डाउनसाइड निकलने पर 74,800 का लेवल पहला इसके लिए और इंपोर्टेंट सपोर्ट का काम करने वाला है हाइर साइड की पॉस्बिल्टी अगर बात कर लेते हैं मल्टिपल टाइम हिट कर रहा है अगर यह कांटिनुस में बना रहता है तो डेली में आप देखते हैं तो यह जो जून का फॉर्मिशन किया है यह एज जून हमारे लिए वर्क करेगा ब्रेकाउट में वन टाइम आपको लिए कंसिडर करना है और ब्रेकडाउन में भी वन टाइम कंसिडर करना है तो आल्मुस्ट आपको 1000 पॉइंट की रैली हो सकता आने वाए दिनों में यह देखने को लिए आइधर हाय साइड और लोर साइड डिपेंडन मार्केट अन ग्लोबल कंडिशन पर थैंक्यू फ्रेंड्स आई होप आप लोग कंडिशन को लर्न कर रहे होंगे और रेगलर वेसे वीडियो वाच कर रहे हैं तो डेफिनेटली आ दीरे दीरे करके लर्न कर सकते हैं इस वाएसे आपको फोकस करनी है लर्निंग पे लर्निंग पे रहेंगे तो अर्निंग डेफिनेटली पार्ट आफ लर्निंग होती है और यहाँ पर फोर आउर में भी आप देख रहे हो तो कांटीनी फोर आउर में लगातार अप्रोच कर